आंतर राश्रिय हिंदू परिशत के संस्तापक प्रविंतोग्डिया ने दावा किया कि पाक अधिकृत कश्मिर भी भारत में आएगा देश में राम मंदिर बन गया है धारा 370 भी हड़ गई है वे प्रेश परिशत में बोल रहे थे राम मंदिर के लिए किये गए आंदोलन की तरश पर काशी मतुरा के लिए आंदोलन के सवाल पर उन्होंने कहा कि आंदोलन तप छेडा जाता है जब मुगलो का शासन हो और अभी तो मोदी शा गड़करी का शासन है घर में पोहाचना खाते हुए मंदिर बना लेंगे मैं तो इंतजार कर रहा हूँ कि लहोर में बैट कर गड़करी वहाँ भी रोड बनाए उन्होंने कहा कि मैं हिंदू ही के लक्ष के साथ आंतर रख्ष्रिय हिंदू परिशद ने गाव गाव में हनुमान चालिसा केंद्र खोलने की योजना बनाई है देश में आप तक 13000 केंद्रे शुरू हो गया है जिनने एक वर्ष में एक लाग तक करने का टार्गेट रखा गया उन्होंने कहा कि जिस तरह से शास्कियर डिडियो अर्थात डिस्ट्रिक डेवलप्मेंट ऑफिसर होता है उसी तर्ष पर हनुमान चालिसा डेवलप्मेंट ऑफिसर ने उपत रहेंगे गाव व शहर की गलियों में हनुमान चालिसा केंद्र खोलेगा सब्ता में एक दिन हनुमान चालिसा पार्ट किय जाएगा केंद्र से 200 से 500 हिंदु नागरीक जुडेंगे जिनने निशुलक राशन स्वास्त उपचार सेवा कानों नी मामले में वकिली साहता उपलब कराई जाएगी उन्होंने बताया कि नागपुर में 744 केंद्र खुल गए है यह अंतराश्टी इंदो परिसत के विधर प्रांद के कारेधक्स वर्किंग प्रेश्डेंट है किसोल डिकॉंडवार महराश्ट गोवा के जनरल सक्रेटरी है योगेश कायकवार यह प्रांद के मंत्री है यह देश में धारा 370 भी हट गई है CA का अमल भी शरू हो गया है अयोध्या में राम मंदिर बन गया और उत्तराखंड में कॉमन सिविल कोर यू सी सी लग गया है विश्वास रखते हैं कैमेरा परसन राशकुमार मोहर के साथ अभिशेक पांसी बीसियन नियोज नाकपुर